आप कि नमस्कार आप देखे रहा नीजवर्ण इंडिया आपके साथ मैं हूँ काजो नरायन बहुत स्वागत है आपका अच्रियु में चक्रियों में आज बात करेंगे कॉंग्रिस की जी हां कॉंग्रिस की बात इसलिए क्योंकि कॉंग्रिस ने एक पूरा चक्रियों तयार कर लिया है वो भी मुस्लिमों के लिए मुस्लिम वोटर्स के लिए ये जरूरी भी है लेकिन मुस्लिम इस चक्रिगों को कैसे भेद पाते हैं ये सबसे बड़ा सवाल है दर असल कॉंग्रि में तीन दशक के सत्ता के वनवास को खत्म करने अपने पुराने जाती सम्हकरन को फिर से दुरूस करने वुजुद कई है ऐसे में कॉंग्रेस की नजर सपा के मुसलिम वोट बैंक पर है जिसे अपने पाले में लाने के लिए मौराना को बाद में मस्जित का सहरा लेने का काम कर रही है कॉंग्रेस अपने 16 सूत्रिय संकलप पत्र को मुसल्मानों के घर घर पर पहुंचाने के लिए शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद मज़ितों के बाहर संकल्प पत्र बाटी हुई नजर आई उत्रप्रदेश में कॉंग्रेस साब मुस्लिम वोटों के लिए सपा के खिलाफ खुल कर मोचा खोलने की तयारी में है क्योंकि उत्रपदेश में जो मुख्य विपक्ष अभी तक नजर आ रहा है वो सिर्फ और सिर्फ सपा है 2022 यूपिचना में कॉंग्रेस हर वो दाव चल रही है जिससे सपा के मुस्लिम कोर वोट बैंक में सेंध लग सके इसे रनीते के तहट कॉंग्रेस ने 16 सूत्रिय संकल पत्र में ऐसे चुन-चुन कर मुद्दो को शामिल किया है जो सपा सरकार को मुसल्मानों के मामले पर कटगरे में खड़ा कर सकती है कॉंग्रेस अपने पराने मुसलिम वोट बैंक को वापस लाने के लिए वो सब करने के कवार्ड में हैं जिसे अकले श्यादव की सपा को सियासी नुकसान पहुंच सके सरनीते के तहर कॉंग्रेस का सबसे बड़ा जंडा ये है कि हों मुसल्मानों की मुद्दो पर सपा को मुसलिम के बीच एक्सपोज कर सके एक्सपोज यानि की सपा के ने मुसलिम ने मुस्लिमों के लिए सपाने कुछ नहीं किया है और सपा के लिए मुस्लिम कुछ भी नहीं है ये एक्सपोस करने की कोशिश कॉंग्रिस की होने वाली है चले आपको जल्दी जल्दी बिता देती हैं कि ये जो कॉंग्लिस का 16 सूत्रिय संकल पत्र है उसमें कौन-कौन से मुद्दे हैं जो बेहद जरूरी है जाना सरकार बनी तो C.A. और N.R.C. विरोधी आंदोलन में दर्ज मुकदमे वापस होंगे मौफजा दिया जाएगा दूसरा, राजिस्तान की कॉंग्लिस सरकार की तरह माब लिंचिंग के खिलाफ कानून बनाने के लिविदान सभास राश्पती को प्रस्ताव भेजा जाएगा तीसरा, बुनकरों को फ्लेट रेट पर बिशली दी जाएगी और कॉंग्लिस के जमाने में स्थापित की गई कताई मिलों को फिर से खोला जाएगा चौथा, डॉक्टर मनमोहन सिंग सरकार में बनकरों के लिए जारी किये गए दो हजा तीन सो पचास करोड रुपए खर्च किये जाएगे पाच्वा, सपासरकार में बन की टिनरी खोली जाएगी और छटा जो है वो है अम बेटकर छात्रवासों के तज़ पर हर जिले में अल्प संक्यक छात्रों के लिए मौलाना अजार छात्रवास खूले जाएगे आप अभी तक समझ गए होंगे कि कॉंग्रिस क्या करना चाहरी है चाहे वो सिक्षा का शेत्र हो चाहे वो विकास का शेत्र हो हर शेत्र में अपनी पकर को मजबूत करने की कोशिश कर रही है और ये संकल पत्र में साफ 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 लिखा हुआ है अल्प संक्यक छात्रों को छात्रविती दी जाएगी मदर्सा आधूनी करण सिक्षकों के बकाया वेतन को देने के लिए 15 सरकार पर दवा भी बनाया जाएगा पिछले 30 सालों में वक्व की समपत्यों में हुई धांदली की जाज कराई जाएगी और दोश्यों को सजा भी दी जाएगी पसमादा तबकों की विकास के लिए अलग से पसमादा आयोग का गठन किया जाएगा दस्तकार वर्ग की आवास को सदन में स्थाई तोर पर उठाने के लिए उस वर्ग से विधान परिशद में एक सदसे नामित किया जाएगा अखिलेश व्यादफ सरकार में हुए सभी छोटे बड़े दंगों की न्याइक जाज अप अंदाजा लगाईए सीधे टार्गेट सपा और न्याइक जाज कराकर दोश्यों को सजा भी दिलाई जाएगी 1992 में कानपर में हुए दंगे की जाज के लिए गठित माथुल कमिशन के रिपोर्ट पर कारवाई कर दोश्यों को सजा दी जाएगी हार मंडल में एक युनारी मेडिकल कॉलेज खोला जाएगा अल्प संक्यक वर्ग में आत्म विश्वास विक्सित करने के लिए अल्प संक्यक बहुल इलाकों में राज्चे पुलिस बल में भरती के लिए विशेश कैम्प लगाए जाएगे उत्तर प्रदेश गौवद निवारन यानि की जो बीजेपी का मुद्दा हुआ करता था वो भी कॉंग्रिस ने अपने संकल्प पत्र में श्रामिल कर लिया है उत्तर प्रदेश गौवद निवारन अधिनियम के तहट बेगुना लोगों पर लादी हुए मुकद्मे जिने हाई कोट ने खारिच कर गया था उनको मुआफ़ा दिया जाएगा तो कॉंग्रिस के 16 सूत्रे संकल्प पत्र में इसी एनार्सी अंदोलर में दर्ज मुकद्में वापस लेने से लेकर मॉब लिंचिंग के लिए कानून बनाने कॉंग्रिस इसी संकल्प पत्र को 15 अक्टूबर तक हर शुकरवार को जुमे की नमाज के बाहर सूबे की सभी और याज से ही शुरू हो गया है क्योंकि आज जुम्मा है नमाज भी हो चुकी है जुम्मे की तो ऐसे में 403 विधान सभाशेत्रों में वित्रण करने की पूरी तयारी है यूपी में हर शुकरवार को 8000 से जादा मज़िदों के बाहर कॉंग्रिस अल्प संक्यक मोर्शा के सदल से 16 सूत्रे संकल्पत्र वित्रित करते हुए नज़र आएंगे जैसा कि आस नज़र आए कॉंग्रिस से वियावयान के तहट मज़िदों के जरिये 25 लाक मिसलमानों के घर घर संकल्पत्र पहुँचाएगी कॉंग्रिस के टार्गेट पर सीधे तोर पर सपान नज़र आ रही है ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ जिस तरह से संकल्पत्र तयार किया गया है उसमें सीधे तोर पर अखली श्यादव को टार्गेट कॉंग्रिस ने किया है कॉंग्रिस इन्हीं सोरा मुद्दों को लेकर सपा को 2022 के चुनाव में घरने की तयारी कर रखी है इसी कॉंग्रिस के तेहट कॉंग्रिस गाओं गाओं और को सुबर में जाकर मज़िदों के जरिये मुस्लिमों के बीच पहुँचेगी इस तरह कॉंग्रिस मुस्लिम वोटर को सपा से दूर कर अपने पाले में लाने के कवायद में है यूपी की सत्ता से कॉंग्रिस तीन दश्कों से बाहर है और अब कोशिश कर रही है कि जैसे तैसे बस जमीन मिल जाये जो जमीन उनकी हाथों से खिसब चुकी है सपा बसपा ही सरकार में रही है सूबे का मुसलिम मदाता आजादी के बात से 90 के दशक्ता कॉंग्रिस का परंप्रा गत वोटर रहा है जिसके चलते कॉंग्रिस सपा पर विराजमान होती भी रही है मंदल और कमंदल की राजनीती में कॉंग्रेस का रार्षितिक समिकरन यूपी में तूट गया है जिससे ब्रहमन वोटर बीजेपी में चला गया तो दलित बसपा के साथ है जबकि मुसलिमों की पहली पसंद सपा बनी और उसके बाद मायवती मुसलिम वोटों के छिटकने के चलते कॉंग्रेस सुभे के सप्था में दुबारा से नहीं आ सकी ऐसे में कॉंग्रेस फिर से अपने पुराने मुसलिम वोट बैंक को वापस लाने के लिए तमाम जतन कर रही है यूपी में मुसलिम वोटरों के लिए कॉंग्रेस ने सीधे सपा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया सपा को मुसलमानों के मुद्धे पर कॉंग्रिस ना सिर्फ घेरेगी बलकि मुसलिम समुदाय के बीच एक एक्सपोजर भी चाहती है यूपी में मुसलिम सियासत कॉंग्रिस ऐसे ही सपा को निशाने पर नहीं ले रही बलकि सीधे सीधे सियासत नजराती है उतरपदेश में करीब 20 फीस्ती मुसलिम वोटर्स हैं उनको साधने की रणीती तैयार है 20 फीस्ती मुसलमानों को सुबे की कुल 143 सीटों पर असर रहता है इनमें से 70 सीटों पर पर नाओरband सैसे 27 सीट इसी है सुबे की खरीब तीन दर्जनं ऐसी विधानसभा सीटे हैं जोहां मुसलिम उमीदवार अपने दम पल जीत दर्ज कर सकते हैं जबकि करीब 107 विधानसभा सीटे ऐसी हैं जहां अल्प संक्यक मतदाता चुनावी नतीजों को खासा प्रभावित करते हैं इनमें ज्यादतर सीटे पश्रीमी उत्तरप्रदेश में हैं जहाँ पर किसानों का हला बोल चल रहा है जहाँ पर किसान प्रदेश सरकार से केंद सरकार से नाराज है तो ऐसे में उन मुस्लिम किसानों को साधना आसान होगा जो पश्रिवी उत्तरप्रदेश से हैं कॉंग्रिस के लिए यहां रास्ता साफ हो सकता है तराई वाले राके और पूरी उत्तरप्रदेश में भी ऐसे ही आरात है इसलिए कॉंग्रिस मुसल्मानों को अपने साथ जोडने के लिए खुल कर सपा के खिलाफ मोचा कोल दिया है और आरपार के मोड में है ऐसे मोचाहे दबंगो की न्याइक जाज की बात हो या चाहे मातुर कमिशन की रिपोर्ट पर कारवाई करने का वादा हो वो चाहे समाजवादी साशन के दुरान टेनरी और वूचर खाने के बंद होने की बात हो या फिर पुलिस बलों में अल्ग संक्यक समुदाय के लोगों की भरती का सवाल हो यह ऐसे मुद्धे हैं जिनने लेकर कॉंग्रिस की निशाने पर सपा और अखली इश्यादव होंगे ऐसे में देखना होगा कि कॉंग्रिस की रनीती 2022 के चुनाव में कितनी सफल रहती है तो अप अनदाजा लगाईए कि किस तरह से पूरी तैयारी कॉंग्रिस ने की है पूरा blueprint जो है बहुत तगढ़ी रनीती के साथ तयार किया गया है इसमे इस्थान की मुद्धे भी है इसमे अलफ संख्यों को का मुद्धा भी है इसमें हिंदूओं का मुद्दा भी है, इसमें मुसल्मानों का मुद्दा भी है, इसमें सिक्षा का मुद्दा है, इसमें बूचर खानों का मुद्दा है, इसमें गौवद का मुद्दा है, सारे मुद्दे हैं इसमें, किसानों का भी मुद्दा है ये 16 सूत्रिय जो संकल पत्र है ना इसमें सब कुछ लपेट कर रख दिया है कॉंग्रिस ने तो ऐसे में सवाल ये है कि क्या सिर्फ ये चीज़ें संकल पत्र तक ही रह जाएंगी या धरातल पर भी कुछ चीज़ें निकल कर सामने आती है लेकिन ये जो लालज कॉंग्रिस दे रही है 16 सूत्रिय संकल पत्र का क्या इससे जनता आसानी से कॉंग्रिस के पास चली जाएगी ये बहुत बड़ा सवाल है 47 लिए क्योंकि ऐसे बहुत सारे संकल पत्र हैं जो बीज़ेपी अपनी घोश्णा पत्र में दिखा चुकी है सपा भी दिखा चुकी है बसपा भी दिखा चुकी है और कॉंग्रिस अब दिखा रही है लेकिन कॉंग्रेस तीर आई है, अपना सिक्का बहुत अच्छे समय पर अच्छे तरीके से फेका है लेकिन शायद अगर जल्दी फेका होता तो बहुत फाइदा कॉंग्रेस को हो सकता था देखे कॉंग्रेस के अगर बात की जाए तो जमीनी सत्थ पर पूरी तरह से कॉंग्रेस खत्म हो चुकी हो अतरप्रदेश में अमेठी सीट बची थी वो भी 2019 के लोगसभा चुनाव में राहूल गांधी से स्मृतिरानी ने छीन ली या फिर ये कहें कि जनता ने खुद स्मृतिरानी को वो सीट दे दी अब सवाल ये कि 2022 को जो विधान सभा चुनाव होगा वो कितना अलग है लोगसभा चुनाव से इस वजह से एक बंपर जीत बीजेपी को हासिल होई थी लेकिन 2022 का जो यूपी में विधान सभा चुनाव है वो बेहादी अलग है देखे बात पांच राज्य की है 2022 पे पांच राज्य में चनाव होने है लेकिन सबसे जादा फोकर जो है वो उत्तरप्रदेश पे रहने वाला है क्योंकि 2022 की जो तयारी है वो यूपी से ही होती दिखाई देती है हर बार ऐसा ही होता है कि उत्तरप्रदेश की जो रास्ता है वो दिली तक जाएगा ऐसा रा सबसे पहला सवाल भुदेव शर्मा जी से क्योंकि इतना लंबा चोड़ा संकल पत्र जो कॉंग्रिस लेकर आई है गुदेव शर्मा जी देर आए दुरूस्ता है बहुत बढ़िया संकल पत्र तयार किया है चारों और पटकन ही दे रहे हैं सबको देखिए मैं सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि इस देश में इस देश के निर्मार में जो कॉंग्रेस पार्टी की भूमिका है वो किसी पार्टी की नहीं है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी केवल एक ऐसी पार्टी है जो हमेशा ही सभी धर्मों को सभी जाकियों को सभी वर्गों को साथ लेकर के चलने वाली पार्टी है अब अगर कोई संकल पत्र निकाला आए तो इसका मतलब यह नहीं है कि केवल आप देखिए के उत्तर प्रदेश में जिस तरह से सपाने बश्पाने या फिर भी ज़ी पी का दिखा करके मुसल्मानों के मन में जो दर पहड़ा किया जिसके कारड़ आज पूरे भारत में मुसल्मान काफी पीचे चले गए तो अब उनको आगे आने की जुन्म होता है, क्योंकि देश एक ऐसे समय घुलर रहा है, जिस समय भारती जन्ता पार्टी ने जो बड़े-बड़े बादेश किये थे, वो भी देश के युवाउने, देश के किसानों ने, देश के मजदूरों ने, देश की लोगों ने देख अब ये बात मुसल्मानों को भी समझ में आने लगी है, चाहे हो वैसी जी हो, चाहे सपा हो या भसपा हो, केवल उनको गुम्राह करने का काम किया है, कॉंग्रेस पार्टी ही है, जो सभी के लिए काम करती है, और आगे भी करती रहेगी, ये संकल पत्र, एक्शली बात के हो हम मंदिर हो, मज्जित हो, हर जबे जाते हैं, लेकिन इसको भारती जंता पार्टी वाले इसको मुद्दा बनाने का काम करते हैं, जबके कॉंग्रेस पार्टी सभी भर्गों को, सभी जाकियों को साप लेके चलती हैं, हम किसी भी चुनाम में, केवल मुद्दो गिंपर तो आप क्या सोच रहे हैं कि बाकी जो राजनितिक दल है, वो मुद्दा विहीन है, बाकी राजनितिक दल मुद्दो को लेकर के जंता के सामने नहीं जाता है, केवल उनको दर दिखाया जाता है, पाकिस्तान का दर दिखाया जाएगा, मुसलमानों का दर दिखाया जाएग लेकिन कभी ये रोजगार की बात नहीं करते, कभी ये किसान होती, कभी ये मुस्लिम धन गुरू है आप, आप मुझे ये बताइए कि जो आप बात बुदेव शर्मा जी कह रहे हैं, कि BJP जो है, मुसल्मान दब रहे हैं, क्या आप भी ऐसा मानते हैं, कि BJP की सरकार में ऐसा हो रहा है? BJP नहीं, सपार, बस्वा भी यही काम करती है. कॉंग्रेस, कॉंग्रेस क्या करती है, कॉंग्रेस पिछले तीन दश्वा से नहीं है सत्ता में, लेकिन केंदर पर तो काफी राज किया है. वही मैं आपके बताना चाह रहा हूँ, जा आप उत्तर पिदेश के आहलाद देखिए, 1970 से पहली और 1970 के बाद जब बस्वा सपार, BJP की सरकार नहीं है. सवाल लेना बहुत जरूरी है, जो बाती अभी कहीं है, भुदेव शर्मा जी ने, वैबाब अगरवाल जी, क्या लग रहा है आपको, जो कह रहे हैं, भुदेव शर्मा जी वो सही है, अगर आप तो नाटेंगे ही, लेकिन फिर भी मैं पूछ रही हूँ. काजल जी, शर्मा जी ने बात करी, वो बात बढ़िया करी, वो उनका अपना नजरिया है देखने का, काई लोग सवेरे को शाम देखते हैं, और काई लोग शाम को सवेरा देखते हैं, उसमें मेरी कोई आचित्ते नहीं हो सकता है टिपणी करने का, और वो एनिविच वेज, वो अपनी हाइप कमांड के थूँ बात कर रहे हैं, उनके शब्द जो है, बोल वो रहे हैं, लेकिन उनको लिखा उनकी हाई कमांड नहीं है, तो इसमें कोई मेरा डिस अग्रीमेंट नहीं है उनके साथ, बहुत अच्छा बोल रहे हैं, लेकिन मैं आपको और आपके दर्शकों को और गुदेव जी को भी थोड़ा सा याद दिलाना चाहूंगा, कि जब हम एक पार्टी का न नजरिया है, उसको नहीं भूलना चाहिए, अब उस नजरिया में मैं एक दो चीजें, उन्होंने बोला कि कॉंग्रेस पार्टी और जाहिर सी बात है, वो कॉंग्रेस की अगवाई कर रहे हैं अभी इस डिबेट पे, तो उनका अधिकार बनता है कि वो कॉंग्रेस की तारी है कि जिस कॉंग्रेस में रिप्रेजन कर रहे हैं आज की तारिक में, वो अन्य दलों के मुताबिक थोड़ी अलग है, जो कॉंग्रेस की इस निन्ने सो चॉराटी की इंदरा कॉंग्रेस है, वो नहीं है कि देश के निर्मान में हेल्प करी थी, तो पहले तो उनको अपना आगर अगर उनको सौ साल की ग्यान की गंगा में भी अगर नहाने देता हूं लेकिन उसमें बोलूँगा कि आप साबून इस्तमाल ही नहीं कर सकते अपने पापों का प्राइश्चित करने के लिए क्योंकि वही सो साल की कंग्रेस है जिसने देश का बटवारा भी किया था और इसमें आन तीक जाने भी गई थी दॉत्य लिए तोड़ा सा एक शेकंद के लिए ठीकिने okay छी अब गलत जूतने आड कर लेगा पलीगा लेगा पुरा मुंक विलेगा तो नहीं भी अब लेगा पूरा मुकम लेगा जिसके बाद फिर पूर के पास आओंगी बात को दबाने की कोशिश करते हैं भात में अपनी गल्ती स्विकार नहीं करते हैं। मैं सपा की तारीफ करना चाहूंगा इस मामने में सपा की तारीफ में रही ही.... लेकिन उनोंने कहा या क्या दाल में कुछ काला की कर allied है लेकिन जहां कि पृहरे की पृूर चीननी कर रही हैओ धांकी करते जॉप मतानेहा हिए는 ज्यों, आप शुसरे में स्वقول के शैत्र dipping तेसार कहां में सी अविजम आपको एक राष्ट्रवादी पार्टी बोलती है तो कॉंग्रेस से मैं यहां पर गुजारिश करूँगा कि वह पाँच ऐसे कारें बता दे जिससे वह अपना राष्ट्रवादी चहरा जनता के बीच में रख पाए बैब अपने आपको राष्ट्रवादी परसन बोल लो और आप किस तरह की बाते करें राष्ट्रवाद क्यों होता है आप मुझे यह दिपायन करके बताईए कि राष्ट्रवाद क्यों होता है पहले तो पहले तो मैं वैबप जी बतादूं कि दौट इसमें विदान सबाद चुनाफ होने हैं तो सपा बसपा बहुत बड़ी मनोच जी से पूछूंगे मनोच जी सपा बहुत अच्छा कर रही है बीजेपी ऐसा कह रही है क्या मकसद हो सकता है इसकी पीछी और क्या कुछ चिपा हुआ है जो हम तक नहीं पहुंचा समाजवादी पार्टी जो विपच्छ में है उससे सवाल नहीं करती है और विपच्छ पे कोई सवाल नहीं करती है जो सत्ता में है जिसको जन्ता ने जिम्मेदारी दी है और इस बात की जिम्मेदारी कि आपको डवलेमेंट करना है आपको लोग कल्यानकारी काम करना है राजनीतिक और समयधानिक अधिकार वो हमारी बुराई कर सकते हैं यहां तो आपकी तारीफ हो रही है यह तो बहुत अच्छी बात है और किसानों के साथ जो पूरी तरीके से सड्यंत रचा जा रहा है मौजूदा सरकार के दोरा उन सारी चीजों को हम ध्यान में रखते हुए सरकार से सवाल पूछे कि नहरू ने क्या किया था पटेल ने क्या किया था इंदरा जी ने क्या किया था राजीव जी ने क्या किया था अब बाते करके मुझे नहीं लगता कि मौझे नहीं लगता कि मौझे नहीं लगता कि मौझे नहीं लगता कि मौझे नहीं लगता कि मौझ कि हम निश्चित तोर पर अगर कोई सत्ता में बैठा और उसका जो तमाम मैने फैस्टों उसके बात करेंगे विपद्जी के मैने फैस्टों पर हम क्या बात करेंगे आपने जुड़ा वाइस ले आप से पूछ रही हूं नहीं हमसे क्यों जुड़ा हुआ है अपना कॉंग्रेस अपना मैने फैस्टों लेकिया है जनता के बीच में ले जाए जनता को जिस तरीके से पूछ रही हूं आप सुनलेजी आप क्या लिखा है वैं आपको पढ़ के बता रही हूं अखलेश सरकार में हुए जंगों की और दोश्यों को सजा दी जागी है कॉंग्रेस ने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है अरे दसल में कॉंग्रेस के पास कुछ बचा नहीं तो सब कुछ ना कुछ ऐसी बाते जरूर करेगी जिसे उसको फायदा मिले लेकिन हमें डंगों की राजनीट भार्मी की राजनीट जिन्दों मुसल्मान की राजनीट इन सबसे इतर हैं हमने इतिहासिक काम उत्रप्रदेश में किया है और दिनिया राष्टे दिस्री अखले से अबर जिने जो काम की आप्रप्रदेश की अपने कारिकाल में आपका तो मुसलिम वोट बैंक बहुत बढ़ा बहुत एकदम इ पीजेपी अपने मनेफेस्टों में मुसल्मानों के डिलेंमेंट की बात करते और अगर हम डिलेंट नहीं कर रहे थे मैं कॉंगरेस के साथी से पूछना चाता हूँ तो हमने यह आरोप क्यों लगा कि हमने सबसे आधा काम मुसल्मानों के लिए किया हम कॉंग्रेस की बात को सही माने कि बीजेपी की बात को सही माने एक कहता है कि हमने मुसल्मानों को ठगा है एक कहता है कि हमने सिर्फ मुसल्मानों को काम किया है अरे भाई क्यों हमको गयों में जो की तरह पीसे दे रहा हो हम तो जो हमारा right है जो हमको अधिकार मिलता है सक्ता में उसी क्याधार पर जन्वान उसको ध्यान में रखके काम करते हैं अधेरे कमरे में को सुई में डागे डालने वाली जैसी परक्रिया कर रही है ना तो दागा डाल पाएंगे अगा जी किस बात का सवाल जी जब आपसे सवाल पूछे जाते हैं तब तो आप हर चीज हर चीज का ठीकरा बीजेपी पर फोड़ देते हैं आप विपक्ष में हैं मजबूत भी पक्ष हैं आप तो आपकी विजमेदारी बनती है ना कि ना है तो बिनिश्चित तो और पे जो सत्व आप सब्सक्राइब हैं उस पर तो हम ठीकरा भी फोड़ेंगे उससे सवाल भी पूछेंगे उसके खिलाफ आंदोलेंगी करेंगे जैकिन आप कॉंडेस्टे लीक्यां पांदोलेंट करें तो हम से बाद भाद मोई जब होग सब्सक्राइब अगर आपको काम कास नहीं पसंद आए तो आप यह मानिया देखें मैं आप से बहुत ही शालीन तरीक से पूछ वह आप मानते हैं ना कि आपका काम जनता को नहीं पसंद आया कि अब फिर उसी बात पर आएंगे तो मेरे खाल से आपको लगेगा कि मैं अपनी बात बदल रहा हूं आप यह होता ही हम बहुत हैं अब अब यह वह जार सत्रा में हम किस पर ओट मांग रहे हैं हम कहा रहते हमने बहतरी ने इक्सपरस बे बनाया हिंदुस्तान का हम कहा रहते सब्सक्राइब कर दिया हमने कहा कि हमने सास्ट सिवाओं में अभूत पूर काम किया हमने लगना वे लेकिन डीज़ेपी क्या कर रही ही थी संसान कभरिस्तान पाकिस्तान हिंदुस्तान हिंदु मुचलमां इस बहुत काम कर दिया फिर उत्तर प्रृदेश की हालत लचर क्य आप बतां रही बताएं ब नोट बिजाटी क compensate act कर रहे हैं का दिक पीडिने कार criticism का नहीं कर दो कौंसा उत्तरप्रतेस खुर वस्ता में करता है प्रिस्क कर दो bargaining के वह एलो मत्रूं양ा उत्तर ज यह स्थे लो आतों है मैं आपको बता दू जो हमने प्रतिवेक्ति आई कि जो आमनानी थिवेक्ति की जहां अमने छोड़ा था जो पाँच परसद के करीब थी वह आज 2.8% रह गई है तो यह बीजेपी ने हमारे बढ़ा हुए कामों को आगे बढ़ा है जो एक्सप्रस में हमने 22 मैने में बना दिया आज दूसरा एक् बैटे हैं आपके जितने वी सवाल है ना उन सब के जवाब यहां वैवब जी देंगे उसे पहले बहुत देशे बुदेव जी कुछ कहना चाहरे हैं क्योंकि उनका ही मैनेफेस्टों जो है वो सामनी आया है बोलिए बुदेव जी काजली मैं एक दो सवाल है जो मनोच जी बैवब जी में बोली थे पहले मैं उनका जवाब दूआ बिलकुल उसके बाद मैं बताओंगा कि जैसे यह कहते है कि हमने मुसलमानों के लिए काम किया तो हमें वोट क्यों नहीं मिलते हैं मैं यह बता देना चाहता हूँ कि अगर आप मुसलमानों के लिए या फिर सभी के लिए काम करते तो आज आपको ब्रामर सम्मेलन करने की या फिर किसी दूसरी जातियों के सम्मेलन करने की ज़िए तो नहीं पड़ती चाहे बसपा हो या सपा हो सुन लिए पहले और अगर आज जिस तरह से देश के हालात बने हुए है ऐसे आज ऐसे समय में जब पूरा देश जहां आगोशत इमर्जेंसी के हालात बन चुके है सरकारी सरस्ष्टाओं को दोस्त किया जा रहा है और अगर कोई BJP के खिलाब बोलता है तो उस पर सरकारी सरस्ष्टाओं को चाहे अगर बुरा लग जाएगा लेकिन अगर एक बात बोलू तो आप सुनियेगा तो बिल्कुल बुलिया आपको एमर्जेंसी से तो आप निकल कर आ चुके हैं फिर इतना डर काय रहे है काजल जी हमें एमर्जेंसी से डर नहीं लग रहा है लेकिन आज जिस तरह के हालात है आज हम एक विश्टों के सबसे बड़ी लोग तंतिक देश में है और वहां के हालात इस तरह के है कि आज पुलिस वाले हम पबलिक को किस तरह से पीट रहे हैं आप देख रहे हूँ और जिस तरह से सरकारी सरस्ष्टा को दुर्पयोग किय कृरोना में लोगों की मदद की उन्हें इन्हें गरो狗ोई Mexican राष्टवाद करने राष्ट्वाद की बात करते हैं इनको यह नुघ क्या होता है वैल्ह neutby डेश्ट कभी आप उन्हें टुक्डे टुक्डे बोलते हैं कब तक चलता रहेगा यह बिल्कुल आज इतने भी सरकारी इस्टिटूट है आज यूनिवर्सिटियों को बदनाम किया जा रहा है आज भारती जन्ता पार्टी के खिलाब कोई भी आवाज उठाता है चाहे वो खिसान हो तो वो खालिस्तानी हो जाता है आतंकवादी हो जाता है अगर विद्यार्ती अपने अधिकारों के लिए नोकरी के लिए आवाज उठाता है तो वो निठलना हो जाता है आतंकवादी हो आपने इस देश की आज़ादी में कित्रों योगदान दिया था इसको बताईए देश के लोगों को और देश के मुद्दों को लेकर के चुनाम में जाईए यह पाकिस्ता अमुसर्माव के भुदेश आपके बहुत सवार हो गए बीजेपी से आप मेरे सवाल का एक जिवाब को जाए है वो राजिस्थान की तरज़ पर हुए या किसी भी राज्य की तरज़्ज़ के तरज़ पर हो आपए बताइए कि मॉब लिंची की घटनाय कम हुई है आप अब बारस तो उठाते हैं इसको आपने मुद्दा तो बना लिया हैं लेकिन आपके राजिस्थान में लगातार मौब लिंचिंगी गटनाएं सामने आ रही हैं तब आप कुछ नहीं गोले तब आप नहीं जाते लेकिन अगर हात्रस कांड हो जाता है तो हात्रस में प्रियांगा गांधी जी भी जाती है राउल गांधी जी भी जाने की कोशिच करते हैं लेकिन राजिस्थान मेरा दाता नहीं है यह सरकार का दाता है और आप राजिस्थान की बात करते हैं तो राजिस्थान में जहां पर भी मौब लिंचिंगी गटना हो रही है तो आप देखिए कि उसके खिलाब कैसे कितनी जल्दी कारवाई की जा रही है और आप उत्तर प्रदेश या मद्द प बुदेव जी आपके पास वापस लोटूंगी मुस्लिम धर्म गुरू है अब्दुल हामी जी वो भी हमार सा जुड़ गए है अब्दुल जी मेरी आवाज के आप तक पहुंच पा रही है आप पहुंच रही है अब्दुल जी कॉंग्रिस ने सोचा है कि हर जुम्मे की न खाल गी मैं कि दelo के तैसे सेLES भी हुआ कि तो मैं समझता हूं के हिंडू मुस्लिम करने जाय। वोटर्स के रूप में, जंता के रूप में जो है वो बात होनी चाहिए, जब भी जो है वो चुनाओ निकट आता है, तो वो कहता है कि मुसलमान किधर जा रहा है, यह कोई नहीं कहता है कि हिंदू किधर जा रहा है, यह यादो किधर जा रहा है, यह दलित किधर जा रहा है, यह हिंदू-मुश्रीम की राजनीती गलत है और हम ने यह देखा है हमने कांग्रियस का भी दोर देखा है और वह वीजेपी का भी दोर देखा है तो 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 थोड़ा बहुत हमें जो अंतर था और हम जो है 17-18 साल से मेडिया में है और हम पराबर आते रहें लेकि इस तरह का चाहिए यह नहीं करना चाहिए लेकिन अभी स्थिति वह पिलुकुल वह पदली हुई है तो इसमें आपके लिए बहुत कुछ है मुसलिमों को सीधे टारगिट किया जा रहा है सीधे उनका हित्थ सोचने की कोशिश की जा रहे हैं यहाँ पर अपने program को सामने रख रही है तो इसमें जो है वह गलट क्या है श्को मुद्धा बनाने के मुश्लमान हिंदु को जो है जलीतों के लिए जो है क्रबान बनाया जाता हैस्ति क्लिए ठेघर को लिए चाहरें एक क्शल कई है इस हम अगर पर इखा जा रहा चाहर है तो यह कांग्रेस के ही वो समय में सच्छर कुमेटी की रिपोर्ट आई थी मनमोहन-सिंग relate काम किया था। मैं इसमें क्या दिक्कत है वो शरकारी दस्ता-वेध है तो इसमें क्या दिक्कत acronymasun की सबसे जब unwbus þेर कंथे सब जांधा पिछड़ा हुआ है कॉंग्रेस पर भरोसा है क्योंकि पिछले तीन दसक से सत्ता में नहीं आई यह कॉंग्रेस बरोसा है यह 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 सब जो है जो चुनावी भोशना पत्र वो पत्र जो होता है तो यह तो यह कथनी है वह जब तक पूरी तरह भरोसा करना यह वह मुश्किल होता है कम की आधार को सभा ने भी किया ठाद कांग्रेस ने भी कांग्रेस किया है, लेकिन संपर्दाइक क्या ड़्धं को क तख्वां ळूदा चाहिए था क्यों सभा पिद्धा कि कांग्रेस कांग्रेस को सफ़ा है जुए अभी दराठल पर कुछ नहीं आपनारा ही है कि मैं था जू नदर साहिए हमें तो जो भी दराठल के पुछ नहीं है अर पकिस्तान और उर्दू और शम्सान और कबरुस्तान केलावा हमें अभी लग टो तुक्ष नदर नहीं आ रहा रहे हुई तो एक बात बताईए अब्दुल जी बॉर्डर पर जाके लड़ाई लड़ना चाहेंगे कि अफ़गानिस्तान के खिलाव बोल सकते हैं कि मैं अफ़गानिस्तान की निंदा करता हूं रूकर आप तहीक करेंगे। जावब जी आप तो बहुत निश्चिन तो बैठे हैं ऐसा लग रहा है कि मानों के 2020 वह तो बस पूरी तरह से पनी मुठी में आप निश्चिन बैठ गए हैं अब अब निश्चिन बैठ गए हैं कॉन्फिडेंट होकर तो थोड़ा सा मेरी मेरा वेक्तव भी सुन लें बड़ा अच्छा लगेगा अपन विचार को विचारों का अदान प्रदान कर रहे हैं तो आप ने मुझसे सवाल किया इसलिए मैंने कहा कि आप जो है वो ताई कीजिए पालेशी तो अथार्टी ताई करती है ना सरकार जो त या तो आप बोलने या मेर को बोलने दें आपने पांच साथ मिनिट बोल लिया अपका गला थका नहीं तो आप थोड़ी देर और बोले अपनी दिल की इच्छा पूरी कर ले निए तो मैं बोल लेता हूं क्यूंकि मैं तो साल में बारासो गंटे करता हूं टेलिविजिए आप बारासो गंटे टीवी पर लाइव रहता हूं मैं साल में है ना पार्टी की तरफ से तो आप नहीं है आप की हो सकता हुआ इच्छा थोड़ी जादा हो तो आप कर लो कोई दिकत निया मेरे को हम आप से ज्यादा रहते हैं टेलिविजिन पर कौन ज्यादा रहता है कौन नहीं है यह सब बताने की ज़र्वत नहीं है अब बहुत करने की आप के पास बैट के बकर बकर करनी है उसके अलावाद करनी है आपको कुछ नहीं आता है अरे पहले बोलने के लिए सिख लिए पहले गरीमा भाशा की गरीमा भी गिराने का काम किया है आपको यहीं तमीज नहीं है कि किसे परना चाहिए नहीं आती तमीज मेरे को जाए कंप्लेंट करिए क्योंकि हम शालीन के लिए आपको रिक्वेस्ट किया प्यार से लिए आपको रिक्वेस्ट किया प्यार से लिए बोली आप क्या आप मौलाना है आपको रिक्वेस्ट कि आपको पूरा टाइम मिलेगा आप वैभब जी बोलिए देखिए ऐसा है पहले तो मौलाना यह देख लेए कि इनको चाहिए क्या जिस जिस किताब की जिस किताब का रिलिजन का यह अपने को धर्म गुरु बोलते हैं वो हिंदुस्तान से जुड़ा हुआ ही नहीं है ठीक है तो जब हिंदुस्तान से इनका रिलिजन ही नहीं जुड़ावा तो यह हिंदुस्तानी सब्वेता में किताब पढ़ी है संसिगरिती के चारा दिया उसमें इसलाम है कि नहीं है अब धर्म पे लाली जी भारत में भारत का इसलाम भी धर्म है करें लेकिन सब को मत इसमें लपेटी है कि अगर पर अगर उठाएगा तो जो बाकी चार उंगलिया उन पर उठ रही है वो तो मैं धर्शा होगा ना राजने लेकिन इस तरह से नहीं जवाब अब अपर जिए अब मेरे को गलत भाशा का प्रयोग करके मेरे को दबाने की कोशिश करेंगे तो तो मैं और नहीं तुम् मैंने मौलाना जी को इतना रिक्वेस्ट किया कि वो मौलाना है उनसे मेरे को शिक्षा पराप्त होती है मैं सम्मान करता हूं उनका मेरे वेक्टिव को भी पटल पर रखने का मौका मिलना चाहिए लेकिन वो तो चाहते ही नहीं कि मैं बोलूँ को चाहते ही नहीं कि मैं तु सबसे पहली बात, सबसे पहली बात, मैं याद दिलाना चाहूंगा, कि जब कॉंग्रेस के मैनेफेस्टों में सपाक के राज के द्वारा, कि समय हुए दंगों का इलाज करेंगे, उनको पनिश्मेंट देंगे और वो सब करेंगे, तो पहले मैं कॉंग्रेस से ये को पहले सुल्टाए, उससे बाद बाकी दंगों की बात करें, सबसे पहले, अब जब राजमीती हमने करनी है, तो राजमीती कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, वन इस तु वन है, काउंटर पॉइंट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, मैं भी तयार हूं, मुल कैजिक धाज्पा सरकार के चार साल, पिछले चार सालों में भाज्पा सरकार ने मुसलिम परिवारों के लिये, मुसलिम रिलिजन के लिए seis उत्तर प्रदेश में, जो सरकारी होती है उनको का आजफ पेαιं करी है, रिफले जो तरें की स्कीछ निग़ाव से भारत को बांटे कन कर रहे थे कि हमारे मदर से बंद कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, उतना कुछ भी नहीं हुआ, जबकि अगर सौ मदर से थे प्रदेश में, तो सौ के सवा सो हो गए, सौ के डेड़ सो हो गए, क्योंकि भारत सरकार ने एक X amount से Y amount प्लस करके, उसको Z amount कर दिया, जो म पहनाने के लिए, लेकिन जो असलियत है, वो असलियत है, ठीके, अब अब आपन ये देखने, कि राजस्थान के तज पर लौ बनाएंगे मॉब लिंचिंग का, अब देखिए, कॉंग्रेस क्या है, फिर बढ़काने की कोशिश कर रही है, पहले तो मॉब लिंचिंग क्यों, क्योंकि मॉब लिंचिंग तो खुदी राजनितिक सम्मान पाने के लिए, राजनितिक पैट पाने के लिए, खुद कर रहे थे, अब खुदी ने लौ बना दिया, अब राजस्थान की पर लिंचिंग कैसे होगी, लौ आया 2019 में राजस्थान की सरकार में, आप उसलिम चुषग उठाओ, तो लिकिनो कोई राजस्थान में पाइषर के विए मुसलिम बहां हैं लोगे को रिए, जयुज र牌स्थान अवून, क्यों नहीं है कि लिए करें लिए, इसर नहीं का बैदिक एंड़्छिए। तो इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, उनका लाइसन्स भी एड्रेस होता है भारत सरकार की महर के साथ, जो मेरा होता है, तो कैसे हो जाएगा, कॉंग्रेस के कही नेता है जिन पर डबल पास्पोर्ट है, वो तो मैटर ऑफ इन्वेस्टिकेशन है, लेकिन अब वही दिक्कत जाती है, अब जहां तक हमारी जो पढ़ाई की बात है, वो अगर एड्यूकेशन के हिसाब से यदि मैं इनसे पूछ रहा हूं, जिसके बेसिस पे कोई भी, कोई भी रिलिजिन, चाहे वो हिंदु इसाई हो, चाहे वो कोई और धर्म हो, यदि कोई अपने को भारत का इस्ल मैं से भारत में संध्री देशा आप्स राजनीता ह्त पर आते हुए, यद आप भारत की मैं स्वेशनीथीलीली था जैए, तब भारत में सानुय और प्रयोक बंदे और भारत भीून, ईनक होना नहीं दिया, कोईरसlab और रह दाएं, भी ते आम भी डिलिजित है, याफ शू की पुजान इना सिख्रवाइब के तो हमिए की लिए ये में ये जना सिजल आपके लिए लिए हमने नहीं बोला है वोग लिए वोट के लिए को चाहिए डम ये वरत आप एज़ोट के लिए ग्ली आप राश्ट की राजनेटी ब्लाब करे चलिए तो आपको पर चोटा से सवाल कर सकती हूं जी आप बहुत चोटा से सवाल आप यह बताईए कि जोब आप धन की राजनीती जातिवाद की राजनीती नहीं करते जब बसपा ने प्रबुद्ध संविलन निकाला तो आपने क्यों संविलन शुरू कर दिया उससे पहले तो ऐसा कोई संविलन दिखा ही नहीं दे रहा था बहुत चोटा सो कॉशन कोई बात नि मेरे को इसकी हिस्ट्री नहीं पता है मैं सची बात बोल रहा हूं लेकिन अगर ऐसी बात है और हमने उसके बाद शुरू किया है तो मुझे नहीं लगता है कि हमारी पार्टी क्योंकि हमेशा हमारी पार्टी में प्रबुद समाज के प्रबुद लोगों का एक चलन रहा है इसमें अच्छी चीज़ है अब मुलाना जी जैसे अपना एक संगटन चलाते हैं उसमें उनके भी प्रबुद नागरिक हैं वो भी प्रबुत अता कर रहे हैं वो भी स्कॉलर्शिप सवालों से बहुत अच्छा बचना आता है बीजेपी को चले ठीक आपके पास वापस लोटूंगी वैभाव जी यहां पर बुदेव जी बहुत देर से कुछ कहना चाह रहे हैं बुदेव जी बोलिए e-commerce पर इतने सारे तंज कसे गए इतने सारे सवाल उठाए गए हैं तो इनके सारे सवालों का जवाब भी दूँगा और उससे पहले मैं ये भी एक और थोड़ से बताना चाहता हूं बुदेव जी शौट में क्योंकि समय कि थोड़ी से तब यह हैं बिल्कुल बिल्कुल सौट में सिर्फ 2-3 मिनट देखिए जिस तरह से Congress Party हमेशा सभी जातियों मतर्य में जाता है और सिर्फ 2-1 कित्तने इतना वह और पाकिस्ता दिला तcitoडियां बीज़ इपिन इतना बहुत आदिकार दिया मुस्लिम महिलाओं को करिकुल काजल जी जिस तरह का डर हिंदुों को मुसल्मानों का पाकिस्तान का दिखाया जाता है और सता की तो पाकिस्तान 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 की पाकिस्त कि अगर कुछ करते भी हैं तो देश की सेना अमारे देश की सेना बिलकुल सच्चम है लेकिन भारत्य जंता पार्टी के यह फर्जी राष्टवाद और फर्जी नेटाएं के द्वारा हमारे देश के लोग कि अपर मानेंगे नहीं तीक अगरे बारत्य हमताओं भारतय नेटाही के नेताओं के लुगों नेटाओं के लिए मोश्टी आपकार्णय को송शा आपकेस्तान है कोई खोई आटेस के सयना पूरी तन घ्ताइपले जोर्ज हैas करते हैं लोगों को यहीं नbuild बताने की नुद्ध। यह बताने की कोचिस करते हैं यह जो myself touch और यह सब जोता है जिया जोता पर नहीं ब्लत बयान बाजी और बुद्ध को इसको खोड़ी है तो यह बिल्कुल बेक्तिकरák फर काह situations बिल्कुल गलत बयान वाजी है अब कई करक्ष पहले हैं हर चुनार चुनार के पहले हैं चुनार को हता है aur मेरे की जा या तैलिबान पर बात करेंगे लेकिन अभी में बात यूपी पर कर रहे हैं तो आप मैं राय परीली पर बात कर देगी हाँ काजल जी अभी वैदब जी से इतने सवाल पूचे गए एक भी मुद्दे का जवाब उन्होंने नहीं दिया बेरोजगारी को लेकर मैंने पूचा लेकर के हर जवाब को आपके पा सब्सक्राइब जवाब जवाब तो आपने भी सब्सक्राइब बहुत चोटा मैं बिल्कुल मेरा एक चोटा से सवाल था आप से आप यह बताईए कि मोनेस्टों जो है वह आप धरतल बुतार रहे हैं सब सिर्फ हवाब आइए क्योंकि हर बार कॉंग्रिस मोनेफेस्टों क्लेट लिए लेकिन दरातल पर पुछ दिखाईन देता है आप यह बताईए आप वादा करिये बिल्कुल बादा करिये कि आप पर यह वादा करता हूं आप जहां पर ही देख लीगिए हमने खिसाना को लोन माप करने की बात कहीं तो चाहे मद्द पृदस में हो यह बिजि में पास समय की कमी है बहुत छोटा सा कमेंड मैं वैवप जिसे लेदा चाहूंगी बहुत देर से बोलने की सोच रहे हैं तो मैं उनको समय दूँगी आप एक मिट में जल्दी से कतम करें फिर मैं आखरी सवाल मेरा अब्दुल जी से होगा कॉंग्रेस के प्रवक्ता बुदेव शर्मा जी का स्वागत है सम्मान है मैं उनकी उनकी फीलिंग से वाक्फित रखता हूं लेकिन मैं केवल एक ही बताऊंगा कि अंग्रेजी में एक पहावत है वर्ड स्पीक लावडर दन वर्ड यानि भारत सरकार ने हमारे मैनेफेस्टो मैं साथ साल पहले दोजार दोजार दिखा था देश की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ कि दस में से आठ पाम हो गए और उसी तरह हम 19 में गए 19 के मैनिफेस्टो बनाया और अब उसी तरह जाते जाते हैं चौबिस के मैनिफेस्टों में हमारे 10 के आठ काम नौ काम हो ज करना चाहें तो मैं बहुत हैपी हूँ यदि उनकी उनकी उच्छा यह कहते हैं तो हम कहां हैं चोटा सवाल आप से है कि मुस्लिमों को सभी पार्टियां दनकिरार करती हुई के नजर आ रही है लेकिन कॉंगर्स ने दामन थामने की कोशिश की है आप ये बताएए कि आप कॉंगर्स के साथ क्या इस मैनिफेस्टों के साथ आगे बढ़ेंगे बहुत सी पार्टियां बन गई है तो आपने लोग नफार मुक्सान को लाभानी को देखके वोटिंग करते हैं इसमें कोई मुद्दा नहीं है लेकिन मैं वेभव जी से ये कहना चाहता हूं कि मैं ने जो है तालीमान अफगानिस्तान और प्राण इसलाम की बात नहीं की थी और भारत का भी है और भारत में है इसलाम भी जो है भारत में पंडिस सुन्ता लाल ने गीता और कुरान जो है वह प्राप लिए जो है स्थानिय मुद्दे हैंनें जर्णता से जुड़े मुद्दे हैं मुसल्मानों को पूरी तरह से यहां पर हमदर्द बनाने की कोशिष हो रहा है सफाप को पूरी तरह से सहारे क्या कॉंग्रिस की नईया पार लगती है क्या कॉंग्रिस का बेड़ा पार हो सकता है 2022 में चले जीतना तो बहुत दूर की बात है क्या अपनी जमीनी स्तर पर जो राजनीती है उसको और ज्यादा धार देने की कोशिश जो कॉंग्रिस कर रही है उसमें वह सफल हो पाती है या नहीं यह सबसे बड़ा सवाल है आज के लिए बस इतना ही कर फिर लोटेंगे उन मुद्दों के साज उसी दे आपसे जुड़े हैं और आपसे ही जुड़े रहेंगे क्योंकि न्यूजवल इंडिया लगातार अपनी जंता से जुड़ा रहता है और जंता से जुड़े मुद्दे ही उठाता है फिराल के शुक्रिया